आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, हमारे पास यहाँ पे एक क्वेश्चन है जिसमें पूछ रहा है a beaker contains water up to a height h1 and K oil, kerosene oil समझ लीजिए, kerosene oil above water up to a height h2, ठीक है। Find the apparent shift in the position of the bottom of the beaker when viewed from above. Refractive index of water is mu1 and that of K is mu2. Okay, देखते हैं यहाँ पे क्या पूछ रहा है गाइस। यहाँ पे हमारे पास एक बीकर है, मान लीजिए एक बीकर है हमारे पास और इसमें ये पानी भरा हुआ है हाइट h1 तक, ये h1 तक, ओके। और इसके ऊपर केरोसिन ऑयल भरा हुआ है, ये मान लीजिए हाइट h1 है, ओके। यहाँ पे मैंने बाउंड्री बनाई है और इसके ऊपर केरोसिन ऑयल है, ये हाइट h2 है, above water height h2 ऐसा दिया हुआ है, above water up to height h2, okay. ऐसा नहीं है बॉटम से हाइट h2 तक, above water height h2 तक, ठीक है। तो इसलिए सिर्फ मैंने यहाँ पे h2 बनाया, ओके ओके। अब देखिए यहाँ पे इसका दिया हुआ है कि इसका वाटर का Refractive index mu one और इसका Refractive index mu two है, ठीक है। तो हम लोगों को टोटल शिफ्ट निकालना है गाइस। तो टोटल शिफ्ट जो होता है वो इन दोनों के इंडिविजुअल शिफ्ट के सम के बराबर होता है, ठीक है गाइस। जो टोटल शिफ्ट होता है किसी भी Refractive index या किसी भी मीडियम की वजह से, वो अलग-अलग मीडियम के इंडिविजुअल शिफ्ट के बराबर होता है। जैसे इसका इंडिविजुअल शिफ्ट मैं ले लूँ और इसका इंडिविजुअल शिफ्ट ले लूँ, मतलब अगर सिर्फ यही होता तो जितना शिफ्ट होता, और जितना यही होता, सिर्फ यही होता तो जितना शिफ्ट होता, उन दोनों के सम के बराबर होगा। तो सिर्फ एक की वजह से हम लोग शिफ्ट फाइंड कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए कि पहले मैं शिफ्ट फाइंड कर लेता हूँ सिर्फ एक की वजह से, और उसके बाद से मैं, अ, सम कर दूँगा। तो मान लीजिए मेरे पास ये हाइट एच तक, ये हाइट एच तक मेरे पास कोई लिक्विड है जिसका Refractive index जो है वो म्यू है, इन जनरल बता रहा हूँ, ठीक है। और इसमें यहाँ पे कोई भी एक, अ, ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, तो यहाँ से अगर गाइस मुझे यहाँ ऊपर से अगर देखना है, यहाँ से, यहाँ से अगर मुझे देखना है तो ये, तो ये कैसे दिखेगा? यहाँ से अगर मुझे देखना है तो रेज जो होंगी वो यहाँ से ऐसे जाएँगी, ऐसे ऐसे, और चूंकि ये जो है ये डेंसर से रेयरर मीडियम में जा रहा है तो अवे फ्रॉम द नॉर्मल जाएगा, यानी ऐसे। तो आँख को लगेगा कि ये रेज जो है वो ऐसे यहाँ से आ रही है, यहाँ से, ठीक है। तो हम लोग जानते हैं कि एन, हम लोग, N two by N two by N one is equal to क्या होता है, वी बाई यू. जहाँ एन टू जो होता है वो उस मीडियम का रिफ्लेक्ट, मतलब second medium by first medium is equal to V by ऐसे। मान लीजिए फाइनल मीडियम जिसमें, अ, इमेज बन, अ, जिसमें जहाँ पे हम लोगों को, जिसके थ्रू हम लोगों को इमेज निकालना है, जैसे, अ, यहाँ से, जहाँ से मैं देख रहा हूँ एन वन, जहाँ, जहाँ ऑब्जेक्ट रखा हुआ है we image और you object ऐसे, ठीक है गाइज। तो एन टू की वैल्यू क्या है guys, one divided by N one की वैल्यू क्या है, mu is equal to V. हम लोग को फाइंड करना है, ये मान लीजिए ये वी है और u क्या है गाइस, ये v, और u क्या है, h है, ठीक है। तो v की वैल्यू यहाँ से हम लोगों को मिली h by mu. ये जो हाइट, ये जो डिस्टेंस मिली हम लोगों को वो h by mu मिली। तो शिफ्ट कितना हुआ गाइस, शिफ्ट मतलब क्या होता है कि ऑब्जेक्ट कहाँ पे है और दिख कहाँ पे रहा है। ऑब्जेक्ट यहाँ पे है और दिख यहाँ पे रहा है, यानी ये शिफ्ट हुआ। और शिफ्ट कितना हुआ गाइस, शिफ्ट अगर इसको मैं एस कहूँ तो शिफ्ट हुआ h माइनस एच माइनस ये एच माइनस ये वैल्यू, ये जो भी हमने हमें मिला हुआ है वी, इतना ही शिफ्ट है ना, ये एच माइनस वी, शिफ्ट कितना है एच माइनस वी, तो एच माइनस वी के value h minus h by mu, यानी h h into one minus one by mu, ऐसे लिख सकते हैं, h into one minus one by mu. तो ये किसी एक मीडियम की वजह से इंडिविजुअल शिफ्ट है। और मैंने क्या बोला शुरू में कि अगर मुझे दोनों की वजह से शिफ्ट निकालना है तो मुझे दोनों के इंडिविजुअल शिफ्ट को जोड़ देना होगा। तो टोटल शिफ्ट मैं क्या लिखूंगा, टोटल शिफ्ट मैं लिखूंगा, टोटल शिफ्ट, टोटल शिफ्ट की जो वैल्यू होगी वो shift due to one, shift due to one plus shift due to two इसके बराबर होगी। और शिफ्ट ड्यू टू वन क्या होगा गाइस, शिफ्ट ड्यू टू वन यहाँ से अगर मैं देखूँ यहाँ से तो h one into one minus mu one, तो shift due to one h one into one minus mu one, sorry one minus one by mu one plus shift due to two क्या हो जाएगा, individual shift again h two into one minus one by mu, mu two, तो h two into one minus one by mu two, ठीक है गाइस। तो इतना ऊपर जो है ये, ये शिफ्ट ही डायरेक्ट निकला है गाइस, इमेज की पोजीशन नहीं निकली है और हम लोगों को शिफ्ट ही पूछ रहा है। तो guys h one into one minus one by mu one plus h two into one minus one by mu two, इतना टोटल इमेज जो है वो ऊपर जो ऑब्जेक्ट है वो इतना ऊपर दिखेगी। मान लीजिए टोटल शिफ्ट एस है तो इतना ऊपर जो ऑब्जेक्ट दिखेगी जिसकी वैल्यू ये होगी, ठीक है। तो होप आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।